जय जैन बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी आज शुक्रवार और श्री सुमतिनाथ भगवान का गर्भ कल्याणक। हम सबको चाहिए ओम ह्रीम श्री सुमतिनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला अवश्य फेरें। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले उधार देने से बचें, पूंजी निवेश सोच समझ कर करें। क्या करें? श्री धर्मनाथ जी का चालीसा एक बार अवश्य पढ़ें। वृषभ राशि वाले आज नुकसान की आशंका, कार्य क्षेत्र भी बदल सकता है। क्या करें? लीची का त्याग रखें, लीची का परहेज करें। मिथुन राशि वाले सोचा हुआ कार्य पूरा होगा, वाहन आदि का प्रबल योग। क्या करें? श्री पार्श्वनाथ स्तोत्र एक बार हल्की आवाज में पढ़ें। कर्क राशि वाले विवेक से कार्य करें, वक्त थोड़ा कमजोर है। क्या करें? आज तरबूज का सेवन ना करें, तरबूज का परहेज करें। सिंह राशि वाले हर किसी को दोस्त ना बनाएं, टीका टिप्पणी से भी आज बचें। क्या करें? मोर पंख कमरे में रखें। कन्या राशि वाले अधिक ना बोलें, धीरे धीरे प्रयास जारी रखें। क्या करें? गौशाला में यथासंभव दान दें, सहयोग करें, गायों की सेवा करें। तुला राशि वाले सफलता जरूर मिलेगी, प्रतिष्ठा में भी बढ़ोतरी होगी। क्या करें? घर के कोने में पीली सरसों रखें। वृश्चिक राशि वाले पदोन्नति के चांस, व्यापार के प्रति सजग रहें। क्या करें? गरीबों में यथासंभव चावल दान करें। धनु राशि वाले सेवकों से सावधान रहें, बातचीत संतुलित करें। क्या करें? किन्नरों को यथासंभव दान दें अगर वह आपको दिखाई दे तो। मकर राशि वाले आज का दिन ठीक ठाक है, लेकिन मेहनत से कार्य करना पड़ेगा। क्या करें? सूर्य उदय के समय श्री पद्म प्रभु चालीसा एक बार अवश्य पढ़ें।
कुंभ राशि वाले, समस्या का समाधान निकलेगा, शुभ समाचार भी मिल सकता है। क्या करें? जब भी घर से बाहर निकलें तो पानी पीकर बाहर निकलें। मीन राशि वाले, विदेश यात्रा का योग, कार्यों में कोताही बिल्कुल ना बरतें। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का पाठ एक बार हल्की आवाज़ में पढ़ें। राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, अगर काफ़ी मेहनत करने के बाद भी, काफ़ी प्रयास करने के बाद भी आपको लगता है कि आपके पास धन नहीं रुक पा रहा है और धन का आगमन भी नहीं हो पा रहा है, तो लक्ष्मी प्राप्ति के लिए श्री भक्तामर स्तोत्र का तेरह नंबर का काव्य बहुत उपयुक्त काव्य है। आपको चाहिए कि तेरह नंबर के काव्य की रोजाना एक माला फेरें लक्ष्मी प्राप्ति के लिए। अगर समय का अभाव है तो आप इसको तेरह बार रोजाना सुबह शाम पढ़ें। अगर आप ऐसा लंबे समय तक करेंगे तो निश्चित रूप से एक बड़ा परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। तो ध्यान रखें, लक्ष्मी प्राप्ति के लिए श्री भक्तामर स्तोत्र का तेरह नंबर का काव्य बहुत उपयुक्त होता है। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है सीमा जैन जी ने दिल्ली से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मुझे डर लगा रहता है कि मेरी उम्र कम है, क्या ऐसा है? अगर ऐसा नहीं है तो मैं क्या करूं कि ये डर मेरे मन से बिल्कुल समाप्त हो जाए। देखिए सीमा जी, उम्र को लेकर आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। मैं आपको बता दूं कि आपकी कुंडली में लगन का स्वामी अष्टम भाव में अपनी राशि में बैठा हुआ है, तो निश्चित रूप से आप में उम्र की बिल्कुल भी कमी नहीं है। आपकी कुंडली में चंद्रमा कमजोर बैठा हुआ है, जिसकी वजह से इस तरह के विचार मन में आते रहते हैं। आपको केवल दो उपाय करने चाहिए। अगर आप दो उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से ये विचार आपके मन से सदा सदा के लिए समाप्त हो जाएगा। पहला उपाय, शाम के समय चंद्रप्रभु चालीसा तीन बार पढ़ें। और दूसरा उपाय, अमावस्या के दिन सवा किलो चावल किसी गरीब व्यक्ति को दान दें। अगर ये दो उपाय आप लंबे समय तक करेंगे तो आप देखेंगे कि इस तरह के नेगेटिव विचार आपके मन में आने बंद हो गए हैं। और बंधुओं, इसी के साथ आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।